Hello everyone, once again welcome back to my channel NEETAIIMSBiologyBIOMANIA। और बच्चों मैं हूं आपकी बायो गुरु। आज हम लोग करने जा रहे हैं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और इम्पॉर्टेंट चैप्टर का Quick Revision. हम लोग रिवीजन इस तरह से करेंगे कि सारे क्वेश्चंस हमारे उसमें इंपॉर्टेंट जो भी हैं वो कवर अप हो रहे होंगे, और वो क्वेश्चंस ऐसे हैं कि अगर आप एक क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं तो इसका मतलब कि आप अराउंड 3 टू 4 क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। और जो बच्चे नए हैं आज चैनल पे, आपने अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा, अदरवाइज आपके पास में नोटिफिकेशन नहीं आएगा किसी भी नए वीडियो का। सो गाइज, टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, स्टार्ट करते हैं क्वेश्चंस को और जल्दी से इस चैप्टर को अच्छी तरह से प्रिपेयर कर लेते हैं। Let's start. So the first question is, the disease in which high level of uric acid in blood are characteristic is. Options we are having arthritis, rheumatism, gout and rheumatic fever. Before seeing the option, we have to check that what question actually says. The disease in which high level of uric acid, the first thing which comes in our mind that how the level of uric acid raised in blood. So guys, when the breakdown of purine, breakdown of purine will occur, at that time the level of uric acid raise. कहाँ पे रेज होगा बच्चों? ब्लड में, right? So raise in blood. And इसको एक और नाम से भी जाना जाता है, and that condition is also known as hyperuricemia. तो ये हाइपर यूरिसीमिया के नाम से भी आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं। अब चलिए ऑप्शन देखते हैं। आर्थराइटिस, तो आर्थराइटिस एक्चुअल में क्या होता है, इसमें जॉइंट्स में स्वेलिंग हो जाती है, इन्फ्लेमेशन हो जाती है और जिसकी वजह से काफी ज्यादा पेन होता है और उसके साथ साथ स्टिफनेस भी आ जाती है, राइट? एंड जो दूसरा पॉइंट हमें दे रखा है that is the rheumatism. तो रूमेटिज्म में भी जॉइंट्स में ही इन्फ्लेमेशन होता है, लेकिन उसके साथ साथ मसल्स में भी इन्फ्लेमेशन होता है। क्लियर? इसी की तरह है फोर्थ ऑप्शन में हमारा रूमेटिक फीवर। तो रूमेटिक फीवर जो होता है actually that is the damage to the heart valve, right? And third option जो था हमारा gout, that is actually the correct answer here because that is the most painful form of arthritis. और ये तभी होती है जब ब्लड में यूरिक एसिड का लेवल इंक्रीज हो जाता है। So here the right option is the gout. ये जो मैं यहाँ पे आप लोगों को फ्लो चार्ट्स बना करके दिखाऊंगी, आप लोग मुझे Instagram पे फॉलो कर लीजिएगा, मैंने ऑलरेडी वहां पे आपको सारे फ्लो चार्ट्स अपलोड कर दिए हैं, आप लोग वहां से जाकर के इसे सेव कर सकते हैं, आप लोगों को नोट करने की भी जरूरत नहीं है। और वहां पे कुछ ज्यादा ही अच्छे तरीके से मैंने उनको रिप्रेजेंट किया है। और साथ ही साथ में आप लोग टेलीग्राम का लिंक भी ज्वाइन कर लीजिएगा, मैंने डिस्क्रिप्शन में दोनों के ही लिंक दे रखे हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। In the liver alcohol is converted into which toxic substance? Formic acid, acetaldehyde, nicotine and urea. क्या निकोटीन हो सकता है? नहीं, हम पहले मोस्ट रॉन्ग वाले जितने भी हैं ना हमारे वो हटा देते हैं। एंड यूरिया क्या हो सकता है? चलिए देख लेते हैं आगे। तो पहली चीज तो बच्चों लीवर में कह रहा है कि अल्कोहल कन्वर्ट हो रहा है किस टॉक्सिक सब्सटेंस में, तो वहां पे एक एंजाइम पाया जाता है and that enzyme is known as alcoholic dehydrogenase, alcoholic dehydrogenase, right. So ये एंजाइम जो होता है that converts alcohol into acetaldehyde, clear. So ये कन्वर्ट कर रहा है किसको? अल्कोहल को एसिटल्डिहाइड में। और अगर एक्चुअल में देखें तो ये ज्यादा हार्मफुल फॉर्म है, more toxic than alcohol actually. तो मैं यहाँ पे लिख देती हूँ that is more toxic than alcohol, right. तो ये एक्चुअल में बहुत ही हार्मफुल है लीवर के लिए, इवन पर्सन जो, तो इसका मतलब वो उस पर्सन के लिए भी हार्मफुल है। तो यहाँ करेक्ट ऑप्शन तो आपको दिख गया है, that is the acetaldehyde is the correct option. अब मैं आप लोगों को कुछ एडिशनल चीजें और बता देती हूँ कि इसके क्या-क्या सिम्टम्स आते हैं, इससे क्या-क्या होता है। तो जब ये बन जाता है एसिटल्डिहाइड तो जो हैंगओवर के सिम्टम्स आते हैं, first symptoms are the hangover symptoms. तो हैंगओवर के सिम्टम्स में क्या-क्या आते हैं? हैंगओवर के सिम्टम्स में जैसे unpleasant mental and physical experiences होते हैं बॉडी में, राइट। इसके अलावा ये और क्या कॉज कर सकता है? ये डिजीनेस कॉज कर सकता है, that also causes dizziness, and साथ ही साथ में स्किन रिएक्शंस भी कॉज कर सकता है, क्लियर। और इसके अलावा ये क्या कर सकता है? That can alter various functions of liver because it can bind with so many enzymes which are already made up of protein. You know already that all enzymes are made up of protein. तो वो उनसे बाउंड करेगा और जब बाउंड करेगा तो डेफिनेटली उसके स्ट्रक्चर को अल्टर करेगा, और जब स्ट्रक्चर अल्टर होगा तो it means उसका फंक्शन चेंज हो जाएगा। कहीं पे वो जो काम हो सकता है वो किसी फंक्शन को इंक्रीज कर रहा हो, किसी रिएक्शन रेट को बढ़ा रहा हो, या फिर हो सकता है वो किसी प्रोडक्ट को कन्वर्ट कर रहा हो, तो वो अपने काम को प्रॉपर तरीके से नहीं कर पाएगा। तो it means various functions of liver by binding to different proteins also affected by it, right. So यहाँ करेक्ट ऑप्शन आपको दिख गया होगा, that is the acetaldehyde. Next question क्या है? ELISA is used to detect viruses where. ये क्वेश्चन आपका AIPMT 2004 में आया हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शंस आपके पास में दे रखे हैं southern blotting, is done. Second option है आपके पास में alkaline phosphatase is the key reagent and third option है आपके पास में catalase is the key reagent. तो एक्चुअल में क्या होता है एलाइजा में, इसमें एंटीजन और एंटीबॉडी रिएक्शंस देखी जाती हैं। इसमें हम एंटीजन कोटेड वेल्स जो होती हैं, I am writing here antigen coated wells, इनको इंटरेक्ट कराया जाता है एंटीजन स्पेसिफिक एंटीबॉडी से, किसी भी एंटीबॉडी से नहीं, वो उस पर्टिकुलर एंटीजन के लिए जो स्पेसिफिक एंटीबॉडीज होंगी उनसे इनको इंटरेक्ट कराया जाता है। और जब फिर इंक्यूबेशन में इनको रखा जाता है तो क्या होता है, यहाँ पे लिख देती हूं मैं, that is in incubation. जब इंक्यूबेशन में रखा गया तो फिर ये क्या करेंगी, बाइंड करने लगेंगी। और बाइंड कर रही हैं तो ये चीज हमें कैसे पता चलेगी कि यहाँ पे एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शन जो है वो परफॉर्म हुई भी है या फिर नहीं परफॉर्म हुई है। तो इस चीज को देखने के लिए बेटा दो कलर एजेंट या आप कह सकते हैं कि दो कलर रिएजेंट्स यूज किए जाते हैं। एक तो आपका ज्यादातर यूज किया जाता है that is the horseradish peroxidase and जो दूसरा यूज किया जाता है that is the alkaline phosphatase. तो यहाँ पे जो आपका करेक्ट ऑप्शन आएगा बच्चों that is the alkaline phosphatase is the key reagent, right. So second option यहाँ पे आपका करेक्ट होगा। इसका फ्लो चार्ट आपको इंस्टा पे मिल जाएगा या मैं टेलीग्राम पे भी इसको अपलोड कर दूंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, Which technique is used in neurosurgery to remove the inoperable brain tumors? They are saying inoperable, it means they are very, very, uh, you can say very, very dangerous if we are going to operate these tumor or we are going to remove these tumors from brain. So for this purpose, we are using a special kind of technique and that technique is also known as gamma knife radiosurgery. Gamma knife radiosurgery, right. और ये एक स्टीरियोटैक्टिक प्रोसीजर होता है in which we use hundreds of highly focused gamma radiation beams to target the tumours, to target the lesions within the brain. और ये सबसे अच्छा तरीका है सर्जिकल प्रोसीजर को करने का जब बहुत ज्यादा रिस्क हो पेशेंट में उस पर्टिकुलर ऑपरेशन को करने के लिए। तो यहाँ पे आपको गामा नाइफ सर्जरी से गामा से ही आपको पता चल गया होगा कि जो आपका थर्ड ऑप्शन है that is the gamma radiation is correct here. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। Who is called the father of surgery? Hippocrates, Sushruta, Charaka and Robert Koch. तो Sushruta is the correct option, इनको ही फादर ऑफ सर्जरी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, Which of the following disease is 100% fatal and mode of transmission through infected animals? AIDS, rabies, and tetanus, and fourth option है आपका हेपेटाइटिस बी। तो सभी को पता होगा कि जो एड्स है that is actually sexually transmitted disease है। ये ब्लड के ट्रांसफ्यूजन से भी हो जाती है और ये मदर से फीटस में भी ट्रांसफर होती है। तो ए ऑप्शन तो नहीं हो सकता। दूसरा है आपका जो रेबीज है, रेबीज को भी हम देखेंगे क्योंकि यहाँ पे इन्फेक्टेड एनिमल्स कह रहा है तो रेबीज मोस्ट करेक्ट होने के चांसेस हैं। थर्ड है आपका टेटनस है, तो टेटनस भी पर्सन टू पर्सन नहीं ट्रांसफर होता है और ना ही ये एनिमल टू पर्सन ट्रांसफर होता है। ये किसी पर्टिकुलर पर्सन के पर्टिकुलरली अपने आप से इन्फेक्ट होने के बाद ही ये होता है, तो इसमें ट्रांसमिट होने के कोई भी चांसेस नहीं है। और लास्ट आपका जो फोर्थ ऑप्शन दे रखा है हेपेटाइटिस बी, तो हेपेटाइटिस बी जो है वो ट्रांसमिट होता है through the blood and infected body fluids के थ्रू। और सेकंड ऑप्शन जो आपका बच रहा था रेबीज, यही करेक्ट ऑप्शन होगा, लेकिन मैं इसको पूरा एक्सप्लेन कर रही हूं इसलिए क्योंकि ये तब होता है जब वो पर्टिकुलर एनिमल ऑलरेडी इन्फेक्टेड हो, यानी कि वो एनिमल क्या कहलाते हैं बच्चों, that are also known as rabid animals. So जब ये एनिमल किसी पर्टिकुलर पर्सन को बाइट करेंगे तो इनका मोड ऑफ ट्रांसमिशन यही होगा, राइट। सो यहाँ पे आपका सेकंड ऑप्शन जो रेबीज दिया हुआ है that is correct है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका causative agent of French pox syphilis is. तो ऑप्शंस आपके पास में दे रखे हैं Treponema, varicella, chlamydia and Treponema pallidum. तो यहाँ पे पहली चीज तो आपको एक चीज ध्यान रखनी है कि जो फ्रेंच पॉक्स है उसको एक और नाम से जाना जाता है, that is the syphilis. ये ऑलरेडी आपको मेंशन किया गया है और कभी-कभी वो आपसे हो सकता है बिना मेंशन किए भी डायरेक्टली पूछ लें। और ये बच्चों एक सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन है, that is a sexually transmitted infection, right. अब ये किसके थ्रू होता है, that occurs via spirochete bacterium, and वो कौन है, that is the Treponema pallidum. तो आपको करेक्ट ऑप्शन दिख गया होगा। फोर्थ ऑप्शन में आपको दे रखा है that is the Treponema pallidum is the correct answer है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, Huntington chorea is a disease which affect the kidney in which degeneration of nervous system leading to involuntary shaking of head, arms and legs, common in chorea and similar to diabetes. तो बेटा common in chorea तो पहले से ही दिख रहा है कि ये ऑप्शन नहीं हो सकता, that is wrong here. अब जो हंटिंगटन कोरिया है इसको एक और नाम से जाना जाता है, that is known as Huntington disease, उसी नाम से ही जाना जाता है। आपको पहचान जाएंगे, आपको अगर एग्जाम में ऐसे भी पूछता है कोरिया के अलावा डिजीज के नेम से भी, तो भी आप इसको पहचान जाएंगे। एंड ये इसके जो सिम्टम्स होते हैं वो होते हैं, ये एक्चुअल में क्या करता है, सेंट्रल एरिया जो होता है ब्रेन का उसको अफेक्ट करता है। तो जब सेंट्रल एरिया को अफेक्ट कर रहा है तो इसका मतलब ये मूवमेंट को अफेक्ट करेगा, राइट, और साथ ही साथ में ये मूड्स को भी अफेक्ट करेगा। इसके अलावा ये जो थिंकिंग स्किल्स होती हैं इनको भी अफेक्ट करता है, राइट। अब इसमें होता ऐसा क्यों है, क्यों ये सारे सिम्टम्स आ रहे हैं? तो इसमें एक्चुअल में क्या होता है, जो नर्व सेल्स होती हैं ब्रेन में उनका डीजेनरेशन होता है। तो I think आपको दिख गया होगा कि यहाँ पे जो आपको सेकंड ऑप्शन में दे रखा है कि in which degeneration of nervous system leading to involuntary shaking of head, arms and legs, right. तो मूवमेंट अफेक्ट हो रहा है, इनवॉलेंट्री शेकिंग ऑफ हेड भी हो रहा है और नर्वस सिस्टम डिजेनरेशन की बात हो रही है। तो सेकंड ऑप्शन यहाँ पे आपका करेक्ट होगा। इसका कोरिया से लेना देना कुछ नहीं है और ये किडनी की भी डिजीज नहीं है एंड साथ ही साथ में ये डायबिटीज के सिमिलर बिल्कुल भी नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है, Antihistamine drug is effective in bacterial infection, viral infection, paraplegia and allergy. तो एंटीहिस्टामिन एक्चुअली में क्या, एंटी वर्ड से ही आपको पता चल रहा होगा ना, जो वर्क हिस्टामिन कर रहा है इसका मतलब कि एंटीहिस्टामिन दे रहे हैं तो वो उस पर्टिकुलर फंक्शन को स्टॉप कर रहे हैं। तो हिस्टामिन जो होता है बेटा ये स्टिमुलेट करता है, हिस्टामिन रिसेप्टर से बाइंड हो जाता है, उनको स्टिमुलेट कर देता है बाइंड होकर के, और जब वो उनसे बाइंड हो जाता है, मैं यहाँ पे लिख देती हूँ दैट हिस्टामिन बाइंड्स विद, किससे बाइंड कर रहा है, हिस्टामिन रिसेप्टर से बाइंड कर रहा है, और जब उनसे बाइंड कर जाता है तो ये क्या प्रोड्यूस करता है, ये बहुत सारी एलर्जिक रिएक्शंस प्रोड्यूस करता है। Which type of allergic reactions, there are so many kinds, जैसे कि आपके इचिंग हो गई, इचिंग के अलावा आपको हे फीवर हो सकता है एंड रैशेज हो सकते हैं, राइट, और हाइव्स भी कहते हैं। तो ये सारी चीजें आपकी किस में आती हैं, एलर्जिक रिएक्शन में। अब एंटीहिस्टामिन देते हैं तो क्या होता है, जब हम एंटीहिस्टामिन देंगे तो ये ड्रग क्या करेगी, हिस्टामिन रिसेप्टर से ही जाकर के बाउंड कर जाएगी। तो जब वहां पे ऑलरेडी बाउंड कर देगी, उसका स्ट्रक्चर चेंज कर देगी, तो फिर क्या वहां पे जाकर के ये हिस्टामिन बाइंड कर पाएगा, नहीं बाइंड कर पाएगा। और जब ये उससे बाइंड नहीं कर पाएगा तो क्या ये किसी एलर्जिक रिएक्शन को प्रोड्यूस कर पाएगा, नहीं प्रोड्यूस कर पाएगा। तो बेसिकली आपको समझ में आ गया होगा कि एंटी हिस्टामिन ड्रग जो है वो एलर्जी होने पे दी जाती है ताकि उसको स्टॉप करे, और कैसे स्टॉप करती है वो मैंने आपको पूरी तरह से समझा दिया। So here fourth option is correct here. Next question है आपका, Minamata disease was caused due to the consumption of. जो मिनीमाटा डिजीज है ये बेसिकली आपकी जापान की डिजीज है और ये मिनीमाटा एक वहाँ प्लेस है, वहां पे ये डायग्नोज की गई थी। एक्चुअल में वहां पे क्या हुआ था, इसके पीछे एक छोटी सी पूरी इंफॉर्मेशन जो है वो मैं आपको दे देती हूँ। वहां पे बहुत सारा ऐसा वेस्ट जो है रिवर्स में, पॉन्ड्स में जा रहा था, जिसमें मरकरी बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में था। तो फिशेस वहाँ की जो थी वो उसको ले रही थी जब इनटेक कर रही थी, और उन फिशेस को जब वहाँ के लोकल पीपल ने लेना शुरू कर दिया तो क्या हुआ, वो उनकी बॉडी में पहुँचने लगा। तो उनके बॉडी में किस तरह के सिम्टम्स दिखाई देने लगे, जैसे कि अटैक्सिया, राइट, अटैक्सिया हो गया, नंबनेस हो गई, नमनेस कहाँ पे, उनके हाथों पैरों में नमनेस होने लगी, एंड इसके साथ ही साथ में उनकी मसल्स जो थी वो वीक होने लगी, right. So muscle weakness is also there. And उसके अलावा उनका जो फील्ड विजन था वो क्या होने लगा, नैरो होने लगा, नैरो फील्ड विजन, राइट। और इसके अलावा क्या उनकी जो डैमेज होने लगी थी एबिलिटी हियरिंग की भी, और साथ ही साथ में स्पीच की भी एबिलिटी। तो damage in hearing and speech ability, right. So ये सारे कैसे सिम्टम्स उनको दिखाई देने लगे। और ये कोई ऐसा नहीं कि बहुत थोड़े से टाइम के लिए, कुछ मंथ्स के लिए रहा हो, ये अराउंड 20 टू 30 इयर्स तक ये चीज़ हुई थी, तब लोगों को जाकर के पता चला कि ये किस वजह से हो रहा है। तो ऑप्शन तो आपको मिल गया होगा, लेकिन मैं इसकी पूरी इन्फॉर्मेशन आपको दे दे रही हूँ क्योंकि ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है। एम्स 2004 में ये क्वेश्चन पूछा भी जा चुका है। और ये सीवियर मरकरी पॉइजनिंग की वजह से होता है और इस डिजीज को एक और नाम से जाना जाता है, that is also known as Kaizo Minamata Minamata disease, right. इस नेम से भी पूछा जा सकता है। और ये एक न्यूरोलॉजिकल सिंड्रोम है क्योंकि ये ब्रेन से ही सारी चीजें कंट्रोल हो रही हैं, तो इसलिए ये इसका मतलब उसको ही कहीं ना कहीं जाकर के अफेक्ट कर रहा है। So that's why it is known as a neurological syndrome. Its second name is a Kaizo Minamata disease and its symptoms भी मैंने आपको बता दिए। यहाँ ऑप्शंस में देख लेते हैं क्या थे। Sea food containing lot of cadmium, no. Fish contaminated with mercury, yes ये करेक्ट है। Oysters with lot of pesticides and sea food contaminated with selenium, no. So second option ही आपका यहाँ पे करेक्ट होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखते हैं। Which one of the following disease is not transmitted by mosquito, right? Dengue fever, malaria, typhoid, brain fever. तो बेटा यहाँ पे डेंगू फीवर के बारे में पहले अगर हम देखते हैं तो डेंगू फीवर जो है वो ट्रांसमिट आपका किससे होता है, एडीज एजिप्टी के थ्रू होता है। यहाँ पे मैं लिख देती हूँ, that is from Aedes aegypti and that is actually caused by the virus. ये ट्रांसमिट ये करता है, लेकिन ये इसको कॉज कौन करता है, वायरस कॉज करता है। सेकेंड है आपका कौन सा, मलेरिया ऑप्शन दे रखा है, तो मलेरिया is caused by, ये सभी को पता होगा, that is caused by female anopheles, राइट। फिर आता है जो टाइफॉइड, तो टाइफॉइड बेटा आपका ये मॉस्किटो से नहीं ट्रांसमिट होता है एंड इवन ये वायरल डिजीज भी नहीं है, ये एक्चुअली बैक्टीरियल डिजीज है, राइट। इसको सैल्मोनेला टाइफी नाम का एक बैक्टीरिया होता है, ये कॉज करता है। इसमें स्पॉट्स आ जाते हैं चेस्ट पे, बॉडी पे, रेड कलर के या रोज पिंकिश या रेडिश से स्पॉट आने लगते हैं, हाई फीवर हो जाता है, नमनेस ही आने लगती है। So these are the symptoms और ये कॉज होता है सैल्मोनेला टाइफी बैक्टीरिया जो है उसके थ्रू। मैं यहाँ पे लिख देती हूँ सैल्मोनेला टाइफी। एंड जो आपका ये फोर्थ है आपका brain fever, that is also caused by virus but transmitted through the Culex. Culex mosquito जो है इसका पूरा नाम है क्यूलेक्स ट्राइटीनियोराइनकस, यहाँ पे लिख देती हूँ Culex tritaeniorhynchus and that is also caused by the female mosquito. So यहाँ पे आपका जो कह रहा है ना कि not transmitted by a mosquito, तो आपको दिख गया होगा that is via typhoid जो है वो आपका नहीं है, मॉस्किटो के थ्रू ट्रांसमिट नहीं होता है। सो थर्ड ऑप्शन आपका जो है वो करेक्ट होगा यहाँ पे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, to which type of barriers under innate immunity to the saliva in the mouth and the tears from the eyes belong. तो इम्यूनिटी जो होती है दो टाइप्स की होती हैं, एक इन्नेट एक एक्यूट इम्यूनिटी। जो इन्नेट इम्यूनिटी है ये अपने आप में कई सारे टाइप्स की होती हैं। ये जो सारे टाइप्स आपको दे रखे हैं ना, एक्चुअली ये सारे ही टाइप्स इसके प्रेजेंट होते हैं। सेलुलर बैरियर्स भी होते हैं, फिजियोलॉजिकल बैरियर्स भी होते हैं, फिजिकल बैरियर्स भी होते हैं एंड साइटोकाइन बैरियर्स भी होते हैं। जनरली ये जो सेलुलर बैरियर जो फर्स्ट ऑप्शन और जो फोर्थ ऑप्शन दे रखा है इनको एक ही में रखा जाता है। अब बात आती है कि saliva in the mouth and the tears ये किस टाइप की इन्नेट इम्यूनिटी के टाइप में आते हैं। तो यहाँ पे बच्चों जो फिजिकल बैरियर है आपका उसमें आपकी आती है स्किन, राइट। फिजियोलॉजिकल बैरियर्स जो है इसमें आपका आ जाता है बाइल जूस आ गया, इसके अलावा आपका पीएच ऑफ स्टमक आ जाता है एंड इसके अलावा सलाइवा भी इसी में आएगा, <laughs> ऑप्शन आपको दिख गया होगा, एंड टीयर्स भी इसी में आते हैं, राइट। बाकी जो आपका ये सेलुलर बैरियर्स और साइटोकाइन बैरियर्स हैं तो ये दोनों लगभग एक जैसे ही रहते हैं। इसमें आपका सेलुलर बैरियर्स की अगर हम बात करें ना तो इसमें साइटोकाइंस को हम इंक्लूड कर सकते हैं। तो इसमें आपके साइटोकाइन तो दिख रहा होगा कि ये थ्रू the cytokine हो गया, एंड जो सेलुलर है इसमें आपके हो जाएंगे ल्यूकोसाइट्स और इसके अलावा आपके हो जाएंगे मैक्रोफेजेस सेल्स एंड इसके अलावा आपके साइटोकाइन बैरियर्स हो गए। तो यहाँ पे आपका जो पूछ रहा है वो टीयर्स एंड सलाइवा है तो वो फिजियोलॉजिकल में आते हैं, इसलिए आपका जो सेकंड ऑप्शन है वो यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, the cri du chat syndrome is caused by Change in chromosome structure involving deletion, duplication, inversion and translocation. तो बेटा ये सिंड्रोम जो होता है ये एक्चुअली में डिलीशन की वजह से होता है, लेकिन यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बताऊंगी, क्योंकि ये एम्स का आया हुआ क्वेश्चन है इसलिए ये काफी इंपॉर्टेंट है, तो इसके पूरी जानकारी होनी चाहिए हमें। तो ये एक बहुत ही रेयर सिंड्रोम है और ये डिलीशन होता है किसमें? शॉर्ट आर्म में डिलीशन होता है। आप लोगों ने पढ़ा होगा क्रोमोसोम स्ट्रक्चर में एक लॉन्ग आर्म होती है, एक शॉर्ट आर्म होती है, that is the P arm and Q arm respectively. So यहाँ पे किसमें होता है डिलीशन? शॉर्ट आर्म में होता है। अब दूसरी जो इंपॉर्टेंट बात आती है वो है किस क्रोमोसोम में होता है, तो that actually occurs in chromosome number 5, इसमें होता है। और तीसरी जो इंपॉर्टेंट बात इसमें आती है कि इसको किसने डिस्क्राइब किया था, that is describe by the scientist Lejeune in year 1963। तो इसको क्वेश्चन को इससे ज्यादा घुमा करके नहीं पूछा जा सकता है। तो यहाँ पे आपका जो फर्स्ट ऑप्शन है that is the deletion, right, यानी कि वो पूरा का पूरा सीक्वेंस, अगर यहाँ पे A T G C T A कोई भी सीक्वेंस में एक आपको बता रही हूँ कॉमन सा, तो यहाँ पे पर्टिकुलर ये पूरा सीक्वेंस ही क्या हुआ, डिलीट हो गया, जिसकी वजह से ये क्राइडोचैट सिंड्रोम हो रहा है। ये एग्जैक्ट वही सीक्वेंस नहीं है, ये मैंने आपको एक एग्जाम्पल दिया है। और डुप्लीकेशन में आपको पता है क्या होता है, यही क्या ये सपोज that पूरा क्या हो वापस से कॉपी हो जाए। इन्वर्जन में क्या होगा, ये रिपीट मतलब इसको पलट दिया जाए, ये इस तरह से इन्वर्ट हो जाता है। ट्रांसलोकेशन में क्या होगा, ये दूसरी लोकेशन पे पहुंच जाता है, तो that is actually translocation, but that syndrome is occurs with the deletion, right. Next question आपका क्या है, the cause of kala azar disease. Yes, kala azar पे कई बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तो काला अजार को हम लोग और किस नेम से जानते हैं, that is also known as black fever, and इसके अलावा इसको एक और नाम से जाना जाता है, that is dum dum fever, right. ये दो तो इसके नेम्स हो गए। इसके अलावा इसके सिम्टम्स क्या होते हैं, फीवर हो जाता है, एनीमिया होता है, यहाँ पे मैं लिख देती हूँ सिम्टम्स में है आपके फीवर एंड एनीमिया, एंड इसके अलावा आपका इनलार्जमेंट हो जाते हैं, किसमें इनलार्ज हो जाते हैं, यानी कि आपके लीवर एंड स्प्लीन, राइट। तो ये सब कुछ इसके सिम्टम्स होते हैं। इसका ट्रांसमिशन जो होता है that occurs actually by the sand fly, right. और इसका जो पॉजिटिव एजेंट है, इसको बताने से पहले मैं आप लोगों को एक इसका और नाम बता रही हूं, that is also the name tropical, उससे आपको आंसर मिल जाएगा बिल्कुल राइट, लिशमैनियासिस।
राइट। तो यहाँ पे आपको दिख गया होगा लिशमैनिया डोनोवानी यहाँ पे दे रखा है थर्ड ऑप्शन में। तो यही इसका पॉजिटिव एजेंट होता है जो काला आजार को कॉज कर रहा है। तो यहाँ पे तीन नाम भी मैंने आपको बता दिए और इसका जो ट्रांसमिशन कैसे होता है सैंड फ्लाई के थ्रू होता है, सिम्टम्स भी बता दिए। तो ये क्वेश्चन अब किसी भी तरह से पूछा जाए तो मुझे पूरी उम्मीद है कि आप लोग कर लेंगे। बच्चों अगर आप लोगों को लग रहा हो कि वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा है तो इसे एक लाइक जरूर करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका सेलमोनेला इज रिलेटेड विद। अभी सेलमोनेला से हमने रिलेटेड एक क्वेश्चन करा था, तो अभी हमें पता है कि वो टाइफॉइड से रिलेटेड है। AIPMT 2001 में पूछा गया है क्वेश्चन, तो that is typhoid, polio, TB, tetanus. तो टाइफॉइड है करेक्ट ऑप्शन। बाकी मैं इसको आपको थोड़ी और इंफॉर्मेशन दे देती हूँ। That is actually a gram negative bacillus, right, and that belongs to Enterobacteriaceae family. Clear? इस फैमिली को बिलोंग करता है और ये जो नेम है बैक्टीरिया का that is full name is Salmonella typhi, right. And कहाँ पे ये पाया जाता है? That actually found in spleen, lymphatic system, intestine and blood of infected person. और इसको कैसे हम पहचानेंगे कि हाँ ये वही पर्टिकुलर फीवर है? इसमें रोज कलर्ड ये स्मॉल स्पॉट या रैशेज होने लगते हैं चेस्ट में एंड स्किन्स में। और इसके सिम्टम्स मैंने आपको बता दिए, फीवर हो जाता है, nausea, loss of appetite, diarrhoea and headaches, ये सब इसके सिम्टम्स होते हैं। और ये बैक्टीरिया जो होता है that also found in the faeces of infected person, तो इसीलिए थोड़ा सा प्रिकॉशन लिया जाता है अगर किसी को टाइफॉइड हो जाता है तो उसकी किसी भी चीज़ को यूज नहीं करते हैं, उसको थोड़ा सा सेपरेट रखा जाता है, राइट। सो ये थे बच्चों आपके क्वेश्चन 15 क्वेश्चंस और मुझे पूरी उम्मीद है कि इन क्वेश्चंस ने आपकी हेल्प जरूर करी होगी। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि इसी तरह से आपको मैं और रिवीजन कराती रहूं, और साथ ही साथ में अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक जरूर करना। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए bye bye and stay tuned with Biomania and enjoy the knowledge. Bye bye.